भारत और केनेडा विवाद के बीच आउस्ट्रेलिया के पिम मंगलवार को भारत के प्रधानमंत्री मोदी से जुड़े एक सवाल पर भढ़क गये और पत्रकारों के साथ तीखे तेवर अपनाते हुए कह दिया कि चिल करो दरसल आस्ट्रेलिया एक पिम एंथनी अल्वनीज मंगलवार को एक प्रेस कॉन्फरेंस को सम्बोधित कर रहे थे इस दोराट एक पत्रकार ने जब उनसे सवाल किया कि क्या उन्हें पिम मोदी को बॉस कहने पर खेद है इस सवाल पर आस्ट्रेलिया के पिम आग बबूला हो गए और पत्रकार को सरें डाट दिया हाला कि बाद में अपना गुस्सा काबू करते हुए उन्होंने पत्रकारों से कहा चिल करो सच मुझ आपको थोड़ा आराम करना चाहिए हम उस स्थान पर थे जहां अमेरिकी रॉक स्टार ब्रूस स्प्रिंग स्टीन ने आखरी बार किया था मैंने भारतिय समुदाय के प्रधानमंतरी मोदी के स्वागत का मुद्दा उठाया था आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में प्यम मोदी के दौरे के दौरान उनके समर्दकों की भारी भीड जूटी थी इस भीड को देख कर अलबनीज ने पिम मोदी को बॉस बत स्प्रिंग्स्टीन के आने पर हुआ था उधर इस सवाल के लावा जब प्रत्रकारों ने अल्वनीज से पूछा कि क्या वो भारत पर सिखनेता के हत्या का आरोप लगाने वाले कैनेडा के पीम जस्टिन टूडो के साथ G20 में थे तो इस सवाल पर अल्वनीज चुपी साथ आपको बता दें कि टूडो हाल ही में भारत में आयोजी G20 समिट का हिस्सा बने थे हाला कि इस समिट से लोटने के बाद वो भारत के खिलाफ तीखे तेवर अपना रहे हैं और बेतु के बयान भी दे रहे हैं जिस वज़े से भारत कैनेडा के बीज इन दिनों महौल काफी गरमाय हुआ है